हेलो दोस्तों welcome to my channel pointourclasses जैसे कि आप सभी को पता है कि हम आपके लिए कोई ना कोई मैटर लाते रहते हैं। तो आज आपके लिए टेंथ क्लास का सेकंड चैप्टर लाए हैं। पहला चैप्टर की वीडियो नहीं देखी तो उसको जाके ज़रूर देखें। तो इसके बीच में क्या है 2.1 के अंदर सिर्फ आपको जैसे इस तरीके का एक ग्राफ दिया होगा, ठीक है, ग्राफ दिया होगा, ग्राफ के एक एक्स एक्सिस और एक वाई एक्सिस। अब यहाँ पे क्या है, एक लाइंस क्रॉस होती होंगी ऐसे करके, ठीक है, जैसे ये एक, दो और तीन पॉइंटों पे हो रही है तो इसके पॉइंट्स कितने हो जाएंगे, तीन। इस तरह से आपको कैलकुलेट करना है और कुछ नहीं है, ठीक है। अब अपने चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। तो इस क्वेश्चन के अंदर क्या है, x square minus two x minus eight, इसको आपको सोल्यूशन करना आना चाहिए। तो मैं आपको सोल्यूशन करने का तरीका बता देता हूँ कि आपने सोल्यूशन कैसे करना है, क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार पेपर के अंदर पूछा जा चुका है और मैं नहीं चाहता कि आपके इन क्वेश्चंस के अंदर कोई दिक्कत हो, ठीक है। सबसे पहले अपने क्वेश्चन ले लेंगे x square minus two x minus eight, ठीक है। अब ये देखिए, इन दो डिजिट्स का क्या है, मल्टीप्लाई करने पे आंसर आना चाहिए, इसका प्लस या माइनस करने पे आंसर आना चाहिए। तो अपने कोई भी दो डिजिट्स ले सकते हैं, ऊपर नीचे सेम रहेंगी। तो मैंने दो डिजिट्स ले ली। अब फोर माइनस टू तो टू होता है, बट निशान किसका आना चाहिए, माइनस का। तो माइनस का फोर और प्लस का टू कर देंगे। अब हम इसको सॉल्यूशन में इसके दो टुकड़े हो जाएंगे, एक होएगा माइनस फोर एक्स और एक होगा माइनस टू एक्स, प्लस का टू एक्स माइनस एट इधर एक्स के। अब इन दोनों का पेयर बनाएंगे, पेयर बनाने के बाद एक्स माइनस फोर और x minus x plus two आ जाएगा, ठीक है। ये हो गया सॉल्यूशन इसका हाफ तक। अब अपने को क्या करना है, अब अपने को ये देखना होता है कि इसके बीच में सम ऑफ जीरो कितनी है और प्रोडक्ट ऑफ जीरो कितनी है। पहले आपको फॉर्मूला बताना चाहिए कि सम ऑफ जीरो का फॉर्मूला क्या होता है और प्रोडक्ट ऑफ जीरो का फॉर्मूला क्या होता है। सम ऑफ जीरो का फॉर्मूला होता है माइनस कोफिशिएंट ऑफ एक्स और कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर। तो आपके पास अब ये दो डिजिट्स हैं, ठीक है, दो डिजिट्स हैं और इसके अलावा आपके पास ये क्वेश्चन है x square minus two x minus eight, ये आपके पास क्वेश्चन है। अब सबसे पहले अपने देखेंगे सम ऑफ जीरो, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ sum of zero. Sum of zero क्या है, minus coefficient of x. Coefficient of x का मतलब यह है कि एक्स के साथ वाली जो डिजिट है उसको यहाँ पे लिखना है और बाहर माइनस लगाना है, और अपॉन में क्या लिखना है, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, मतलब एक्स स्क्वायर के साथ जो है वो लिखना है। यहाँ पे कुछ नहीं है तो वन मान लेंगे, यहाँ पे माइनस आ गया, यहाँ पे माइनस टू है तो इसको ब्रैकेट में भी माइनस टू लिख देंगे और अपॉन में क्या लिख देंगे, एक्स स्क्वायर के साथ कुछ नहीं है तो वन, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा टू, ठीक है। अब हम बात करेंगे प्रोडक्ट ऑफ जीरो की, ठीक है। दो चीज़ें हैं, एक है सम ऑफ जीरो और एक है प्रोडक्ट ऑफ जीरो।
प्रोडक्ट ऑफ़ ज़ीरो का सबसे पहले हम फॉर्मूला देखेंगे। तो प्रोडक्ट ऑफ़ ज़ीरो का फॉर्मूला क्या है? कांस्टेंट टर्म, ये रहा आपके सामने, कांस्टेंट टर्म अपॉन में कोफिशिएंट ऑफ़ एक्स स्क्वायर। अब अपने देखते हैं प्रोडक्ट ऑफ़ ज़ीरो क्या है। प्रोडक्ट ऑफ़ ज़ीरो को निकालने का तरीका क्या है? प्रोडक्ट का मतलब होता है कोई भी दो डिजिट्स का मल्टीप्लाई और उसका आंसर आ जाना चाहिए। तो ये कांस्टेंट टर्म कौन सी है? ये माइनस का एट है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं माइनस एट लिख देता हूँ और इसका आंसर क्या हो जाएगा? Minus eight. Product of zero को आपने कैसे फाइंड करना है? तो अपने जो यहाँ पे सोल्यूशन में निकाला, जैसे x minus four और x plus two, इसको अपनों ने ज़ीरो के इक्वल में रख देना है। X minus four is equal zero, तो x बराबर क्या आ जाएगा? फोर, और x plus two is equal zero, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी? माइनस टू। तो ये एक डिजिट है और एक ये है, इन दोनों को अपने को क्या है? मल्टीप्लाई कर देना है। इसका आंसर और इसका आंसर सेम आएगा। सम ऑफ़ ज़ीरो में भी इन दोनों को रखेंगे तो देखिए फोर माइनस टू कितना हो गया? टू, तो यहाँ पे भी टू है और यहाँ पे भी टू है। तो इस तरह से अपना क्वेश्चन क्लियर हो जाता है। टू पॉइंट थ्री चैप्टर यहाँ पे आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा। तो इसमें क्या है, डिविडेंड जो होता है, डिविडेंड है, मैं लिख देता हूँ, डिविडेंड जो है वो D multi Q plus remainder होता है। D multi Q plus remainder होता है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आपको ताकि आपको सही ढंग से दिखाई दे। D multi Q plus remainder होता है। और अपने को क्वेश्चन क्या दिया है? रूट फाइव अपॉन थ्री, ये अपना क्वेश्चन नंबर वन है। अब अपने को क्या करना है, एक बार क्वेश्चन नंबर ये देखेंगे, question root five upon three एक बार प्लस में और एक बार क्या है root five upon three minus में। इसने एक्स की, इसने अपने को दो वैल्यूज दे दी हैं, एक ये है और एक ये है। अब अपनों ने क्या करना है, इसको अपने क्या करेंगे, इसको x plus ए और x plus बी के फॉर्म में लिख लेंगे, x plus ए और x minus ए के फॉर्म में लिख लेंगे। कैसी भी आप याद रखें, इसको आपने a plus B या a minus B की फॉर्म में लिख लेना है, ठीक है। तो अपने इसको ऐसे लिख लेंगे a plus B और a minus B, तो x plus root five upon three और x minus root five upon three is equal क्या कर देंगे, ज़ीरो। अब अपने क्या है, इसका सॉल्यूशन करेंगे तो अपने पास क्या इसका बनेगा, a plus B और a minus B का क्या बनता है, a square minus B square, ठीक है। तो इसको अपने क्या है, फॉर्मूले के हिसाब से लिखेंगे कि फॉर्मूला लगाने पर या फॉर्मूला के हिसाब से करने पर क्या बन जाएगा, x की square minus root फाइव अपॉन थ्री की स्क्वायर। अब अपने इसको खोलेंगे तो क्या बन जाएगा ये? एक्स स्क्वायर माइनस रूट से क्या स्क्वायर कैंसिल हो जाएगी तो आ जाएगा five upon three is equal zero. अब अपने क्या करेंगे, इन दोनों का एलसीएम लेंगे। एलसीएम लेने के बाद क्या बन जाएगा ये? Three x square minus five upon में थ्री is equal zero. और ये जो अपॉन में होती है ये कहाँ पे आती है? मल्टी में, तो ये इसके मल्टीप्लाई में जाएगी तो यहाँ पे ज़ीरो बन जाएगा। तो अपनी इक्वेशन क्या आ जाएगी? Three x square minus five is equal zero. तो ये अपना आंसर बन जाएगा। अब अपने यहाँ से x की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं, अगर निकालनी हो तो वो भी आपको दिखाई दे जाएगी। अपने को सिर्फ यही टर्म फाइंड करनी है, ठीक है। उसके बाद में अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, जिसके बीच में अपने को क्या क्या गया। एक आपको ये लाइन याद रखनी है, P x equal G x multi Q x plus R x. पहले तो मैं इन सब के मीन्स आपको बता दूँगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक बार आप क्वेश्चन को देखें कैसे करना है। जैसे कि मान लीजिए कि आपने पी एक्स एक्स की पावर थ्री मान लिया, क्वेश्चन में करके दिखाता हूँ आप। बीच वाला जो होता है वो होता है पी, ये मैंने लिख दिया एक्स की पावर थ्री। जी एक्स होता है जिससे अपने डिवाइड किया जाता है, और क्यू एक्स जो होता है वो क्या होता है, क्योशेंट होता है, तो वो क्या है यहाँ पे आ जाता है क्योशेंट, ठीक है। और नीचे क्या है, आर आ जाता है रिमाइंडर। अब अपने इसको क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे वन को एक्स की पावर थ्री बनाना तो मैं किससे मल्टीप्लाई करूंगा, एक्स की पावर थ्री से। यहाँ पे एक्स की पावर थ्री आ गया, रिमाइंडर क्या आ गया जीरो। अब इसको लिखने का तरीका क्या देखो, अपने पास क्वेश्चन क्या है, पी पी एक्स बराबर g x multi q x plus r x, ठीक है। तो यहाँ पे पी एक्स की वैल्यू एक्स की पावर थ्री मानी थी, जी एक्स की वैल्यू क्या आ गई वन, मल्टी क्यू एक्स की वैल्यू एक्स की पावर थ्री प्लस रिमाइंडर आएगा जीरो। इसको अगर अपने सॉल्यूशन करेंगे तो ये इसका आंसर बन जाएगा। ऐसे अपने को यहाँ पे जैसे क्वेश्चन मैंने आपको बताया हुआ है कि वन मल्टी एक्स की पावर थ्री प्लस जीरो, तो यहाँ पे ये कंप्लीट प्रूव हो चुका है। इसी तरह से कोई भी और क्वेश्चन आता है तो आप आसानी से कर सकते हैं। अब अपने चलते हैं टू पॉइंट फोर चैप्टर की तरफ। तो इसके बीच में क्या आपको x की वैल्यू पुट करने को कहेगा, तो x की वैल्यू पुट कैसे करनी है वो आपने देखनी है, और आगे के सारे क्वेश्चंस आपने देखने हैं। तो सबसे पहले देखिए कि जैसे आपको क्वेश्चन दे दिया गया टू एक्स की power three plus five x, यहाँ पे मैं क्वेश्चन लिख देता हूँ ताकि आपको देखने में कोई दिक्कत ना हो। टू एक्स की power three plus x square minus five x plus two, तो यहाँ पे ये आपके सामने क्वेश्चन है, ठीक है। अब इस क्वेश्चन में उसने क्या किया, एक्स की वैल्यू को आपने माइनस वन अपॉन फोर रखना है, एक्स की वैल्यू को आपने वन रखना है और एक्स की वैल्यू को आपने वन वन अपॉइंट टू रखना है। मतलब मर्ज़ी है उसकी, वो कुछ भी दे सकता है। ठीक है? अपने को क्या करना है? अपने को जो x की power x is equal one है, इसके हिसाब से अपने को क्वेश्चन चलाना है। तो यहाँ पे x की पावर वन रखेंगे तो क्या क्या बनेगा? टू का टू रहेगा, वन का वन रहेगा, यहाँ पे फाइव का फाइव रहेगा प्लस का टू रहेगा। अपने को ये पूरी इक्वेशन मिल गई है। इक्वेशन मिल गया, इतना समझ में आ गया आपको। अपने को x is equal one लेके चलना है। तो अपने पास इक्वेशन आ गई ये वाली, कि मैंने यहाँ पे लिखी हुई है। ये अपनी इक्वेशन है। इस इक्वेशन को लिखने के बाद अब आप क्या करेंगे कि यहाँ पे इसको लिख देंगे ए, इसको लिख देंगे बी, इसको लिख देंगे सी और इसको लिख देंगे डी। अब अपने आते हैं फॉर्मूले के ऊपर। तो फॉर्मूला क्या है? फॉर्मूला है आपका माइनस का बी अपॉन ए, माइनस का B upon A, C upon A और माइनस का डी अपॉन ए। देखिए अब अपने पास फॉर्मूला है माइनस का बी अपॉन ए, माइनस का डी अपॉन ए और माइनस का और प्लस का सी अपॉन ए। अपने पास ये तीन फॉर्मूले आ गए और अपने को पता है कि ए बी सी डी वो है। अपने को यहाँ पे ए की वैल्यू में ए की वैल्यू पुट कर दिया, सभी में ए की वैल्यू है तो ए की वैल्यू अपने पुट कर देंगे। उसके बाद में अपने माइनस का बी है तो यहाँ पे बी यहाँ पे अपने को प्लस का दिया तो ये माइनस का वन बन जाएगा, माइनस का डी है तो प्लस का टू दिया तो क्या इसका बन जाएगा, माइनस का टू बन जाएगा, और सी की वैल्यू माइनस में है तो माइनस का फाइव बन जाएगा। तो इस तरीके से अपना क्वेश्चन क्लियर हो जाता है। यहाँ पे अपने पास तीनों वैल्यू आ गई हैं और ऐसे ही आपने यहाँ पे तीनों वैल्यू देख ली हैं और अगर कोई डाउट आता है तो जरूर कमेंट सेक्शन में बताएँ। उसी तरीके से आपको एक से दो क्वेश्चन और मैं आपको बता देता हूँ, तो वहाँ पे आपको क्या है, कोई क्वेश्चन करने में दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, बस आपको ए बी सी डी की वैल्यू फाइंड करनी है। उसके अलावा minus B upon A, minus D upon A और सी ए अपॉन ए ध्यान रखना है। ठीक है, अब जैसे एक और क्वेश्चन है, क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन जैसे उसने दे दिया एक्स, एक्स की cube plus two x square minus seven और माइनस का फोर्टीन, माइनस सेवन एक्स कर दो। ठीक है, और अपने को ये बताया कि अपने x की वैल्यू वन के हिसाब से चलाना है, x की वैल्यू वन के हिसाब से अपने को क्वेश्चन करना होता है। ठीक है, यहाँ पे one plus two minus seven minus fourteen, तो ये ए की वैल्यू, ये बी की वैल्यू, ये सी की वैल्यू और ये डी की वैल्यू आ गई। ठीक है, अपने पास फॉर्मूला क्या है, ए ए ए तीनों के नीचे आ गया। अपने को पता है ए वाली तो आएगी नहीं, बाकी बची बी सी डी, तो ऊपर लिख दो बी सी और डी। ठीक है, अब माइनस बी के साथ और माइनस डी के साथ आएगा, क्यों आएगा इसका फॉर्मूला मैं आपको आगे समझाऊँगा, एक बार सीधा याद रखो कैसे होगा। अब यहाँ पे इसमें बस वैल्यू आपने पुट करनी है, जैसे माइनस बी है तो यहाँ पे माइनस टू आ जाएगा, सी की वैल्यू माइनस सेवन है तो माइनस सेवन आएगा, डी की value minus four minus D है ना तो ये प्लस का फोर्टीन बन जाएगा, अपॉन में सबके वन आ जाएगा, तो ये अपना आंसर क्लियर है। ठीक है, इसके बाद में आगे देखते हैं अपने कुछ और क्वेश्चन है जिसके बीच में अपने को डिवीज़न मेथड के हिसाब से बताना है। अपने पास क्वेश्चन क्या है, ठीक है। सबसे पहले अपने क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन के अंदर आपको डिवीज़न करके बताना है कि किस तरह से डिवाइड किया जाता है। तो डिवाइड करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, आप कैसे भी डिवाइड करके दिखा सकते हैं उनको। सबसे पहले मैं क्वेश्चन लिख लेता हूँ, x की power four minus six x की power three minus twenty six x square plus one thirty eight x minus thirty five. अब देखो अपने पास ये दो डिजिट्स हैं, इसमें से x plus two minus root three है और इधर x minus two plus root three है। ये याद रखना है, x minus two plus root three है और इधर x plus two minus root three है। अपने को इसको मल्टीप्लाई करना है और मल्टीप्लाई करने के बाद अपने पास ये इक्वेशन बन जाएगी सॉल्यूशन करने के बाद। अब अपने चलते हैं, इसको इससे डिवाइड करना है, इसको इससे डिवाइड करना है। तो डिवाइड करने का तरीका बहुत ही आसान है, x square minus four x plus one, इधर अपने क्या करेंगे, इधर अपने ले लेंगे एक्स की power four minus six x three minus twenty six x square plus one thirty eight x minus thirty five. यहाँ पे मैं ऊपर लिख दूंगा डिविजर जो भी होगा। एक्स स्क्वायर को एक्स की पावर फोर बनाना है तो एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई होगा तो एक्स की power four minus four x की क्यूब और प्लस का एक्स स्क्वायर, ये आ गया। अपने माइनस प्लस माइनस इसकी क्रॉस हो जाएगी और ये आ जाएगा माइनस का टू एक्स की पावर थ्री, ये आ जाएगा minus twenty seven x square plus one thirty eight x. अपने को टू एक्स बनाना है, टू एक्स की पावर थ्री, तो इसको मैं कर दूंगा माइनस के टू एक्स से मल्टीप्लाई, ये आ जाएगा माइनस का टू एक्स की पावर थ्री माइनस का एट एक्स स्क्वायर और माइनस का टू एक्स प्लस का एट एक्स आएगा, प्लस माइनस माइनस प्लस, ये कट गया। यहाँ पे ये आ जाएगा माइनस का थर्टी फाइव एक्स स्क्वायर, क्या आ जाएगा माइनस का थर्टी फाइव एक्स स्क्वायर, ठीक है। और आगे का आ जाएगा प्लस का वन फोर्टी एक्स, ऊपर से आ जाएगा माइनस का थर्टी फाइव। अपने यहाँ पे थर्टी फाइव एक्स करना है तो थर्टी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस के, तो माइनस का थर्टी फाइव एक्स स्क्वायर, यहाँ पे प्लस का बन जाएगा वन फोर्टी एक्स और यहाँ पे बन जाएगा माइनस का थर्टी फाइव। इनके निशान चेंज होंगे तो ये तीनों के तीनों ही कट जाएंगे क्योंकि ये प्लस माइनस दोनों में है। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन अपना कंप्लीट होता है, इसका आंसर ये बन रहा है x square minus two x minus thirty five. अब अपने को क्या करना है, ये जो अपने को क्वेश्चन मिला है, वैल्यू मिल गई ना अपने को x square minus two x minus thirty five, x square minus two x minus thirty five, इसके दो टुकड़े हो जाएंगे। तो सीधा मैं आपको बताता हूँ, एक बनेगा एक्स माइनस सात और एक बनेगा एक्स प्लस पाँच, ठीक है। इसको जीरो के इक्वल रखेंगे तो एक्स बराबर सेवन आ जाएगा और एक्स बराबर माइनस फाइव आ जाएगा। तो ये आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। और कोई भी डाउट आता है तो जरूर कमेंट सेक्शन में बताएं। Thank you.